वो जड़ा उलूदा पठ्था है और मिर्जा जी आ पदनी पलंबर जाके आप बलाए वो लेकिन ये भक भक नहीं करनी चाहिए और हर बली की दुश्मनी और कभी घौस पाकी कभी अधर जुनेदे बगदादी कभी बाजदी बिस्तामी की मतलब बंदे को कुता होना चाहिए पर इंटरनेशनल कुता तो ही नहीं होना चाहिए तो सारी आनों उनुढ़ा गें हैं मेरे पास क्लिप किसी दोज़ने बेर जा के लाए मां ते शहा ही कोई नहीं मां के बारे मैं मां के सब्समाज आई मैं समझता था इसा प्यों पोई नहीं यह तो खोटी ना उपतर नतमएकमीना इंटरनेशनल बेखैरत। पता क्या कहताई यह स्यूती किया है सियूती? इमाम जलालो दीन सियूती शाफई रहमतुल्हालीघ और आपका सिकर नहीं! सियूती क्या है? थो सियूती नहींकर बंदे बेख्जोने नहीं नहीं? सियूती में माहाँ? आपको ये ना कहा है कि यह उसको कुछती कहा है और खोती दा बच्छा कहा है और उसका जवाब नहीं नहीं बंदा किया ना मुझे तो ऐसे फितनों का यही जवाब होता है मैं कहा जाओ एक कंजरा गल कर लगया कंजर दमार दोएक कंजर गाली यह उनी है तैनों शरम तो यह नहीं पर यह उन्दी और अब तो एस महिना एक महिने के अंदर जितना यह नंगा हुआ है और जितना यह एक सोज हुआ है मैं कहता हूँ अगर ये बेघारत और कमीना और हरामी नना हो तो ये वैसे ही मर जाए अगर हलाली हो तो इतना जियादा जलील हुआ है आ लानतिया तुझे नहीं पता वैसे भी तुझे लिए रख्षे कोल के कस आप मेंसे मुझे बताएं कितने लोग हैं चले रियल टाइम हम टेटा ले लेते हैं आप मेंसे कितने लोग हैं कि जिने मेरा तारूफ नेगिटिव हुआ था स्टार्ट में जरा हाथ खड़ा करें शुक्रिया मेरे तमाम वो उल्माई किराइम काम चुक के रखो ये पॉबलिसिटी इन्हों ने करवाई है तो जितना बोलते हैं उतनी अपनी बिद्धनामी अपने जिम्मे लेते हैं अब छोड़ दें मेरे बारे में तो छोड़ दें और इन सो सालों में जितने लोग मुसल्मान हुए हैं पिछली तेरा सदियों में नहीं हुए थे साथ हजार किताबें दो से ज़्यादा किताबें रोज की बनती है साथ हजार किताबों के जवाब देने के लिए भी हमें उमरे नू चाहिए हम जवाब देते हैं डॉक्टरिन का, हर बात का जवाब नहीं दिया जाता, डॉक्टरिन का जवाब होता है तो क्या नभी लिस्लाम को इन्होंने मिलाइंग कर लिया, क्योंकि अब मीडिया का दोर है, लोगों ने स्टेटी किया 9-11 के वाके के बाद, टुइंस्टावर का जो टैक हुआ था, 2001 में, हजारों नहीं, लाखों लोग मुस्रमान हो चुके हैं इसलाम का तारुफ कितना नेगिटिव अंदाज में करवाया गया, लेकि लोगों ने इसलाम कुबूल किया यार जिन लोगों की डुटियां लगी कि तुमने नबी faith को मिलाइन करने की लिए किताब लिए इसलाम के खिलाफ किताब लिए उन्हों ने इसलाम कुबूल कर लिया, यह टाकत है ना तो इसलाम की ताकत सचाई की ताकत इतनी बड़ी है कि इसके आगे कोई बंद नहीं बांद सकता तो उन लोगों का शुक्रिया जो इस तरह की मुहालफत करते है मैंने शुरू में ये बात की थी कि अगर आप लोग चाते हैं कि आपके फिरके 30-40 साल और निकाल दें तो खमोशी मेरे बारे में अक्तियार कर ले जितना बोलेंगे अतनी जल्दी आपके फिरके खतम होंगे क्योंके मैंने तो चुबनी रहना मैं तो हर बात का जवाब दूँगा और मैं और एक्सपोस करूँगा अब तो खेर बातें रिपीड ही करनी पड़ती है कोई इतरास बचे ही नहीं दुनिया का जो मेरे पे ना लगाया हो तो मैं जवाब दे चुकों अब तो मुझे जवाब भी देने की ज़रुद नहीं पड़ती यह इसकी वेरे से हुआ ना सब कुछ तो इन्होंने नुकसान ही उठाया ना इसकी वेरे से जितना प्रॉपे गंड़ा करते हैं मैं उतना ही फिर द्रेरी के साथ आके ना मुगाबला करता हूँ कि यार यह यू नहीं यह यू था एक एक चीज का आके जवाब देता हूँ कोई लिहाज नहीं करता हूँ अभी वो अगले दिन एक मौलाना साब ने मेरे खिलाफ कलीप टड़ाया वाँ और गालियां दी यकीन करें हमारे स्टूडन्स को तो जो बचारे जजबाती किसम के हैं वीडियोस देखके घुसा आता है जो मेरे साथ बैठने वाले हैं ना वो मेरे साथ बैठके हसते हैं सिर्फ वीडियोस देखके मैं आज तक अपने किसी मेरे खिलाफ जितनी भी गाली ग्रोच वाली वीडियो है मुझे कभी भी देखके ना तो कभी घुसा है ना कभी कौफ्त हुई है बलके में तो मीम्स ही वही होती है जिसमें मुझे गालिया निकाल रहे होते है मुझे तो मज़ा आता है कि यार इनके पास अब कोई चीज नहीं है सवाए गालिया निकालने के बाकि इस चीज का जरूर दुख होता है कि इनकी क्या इसलामी तर्बियत हुई है वो लग बात लेकिन उसका मुझे से तो कोई लेना देना नहीं तो अगले दिन एक मुझे ने वीडियो चड़ाई भी कि इंजिनिर साब कहने ने मां ते शाही कोई नहीं मेरे पास क्लिप किसी दोसने पे जा कहना है मां ते शाही कोई नहीं मां के बारे में मां ते शाही कोई नहीं मां के शाही बे मुझे तब समझाई मैं समझता था यह ता सिरफ प्यों कोई नहीं ये तो माँ भी कोई नी ये तो खोटी ना पुतर लगदा है मैं नो ये तो किसी जानवर का बच्चा है यार तेरी माँ ही ते नो पोच लेंदी पहले बुदूर का ना मुखाले बढ़े हैं उन्हों तो मैं नो पेंदी है अब लगांड़े बच्चा नी आजिसे नी कोईए होगी ना इसके कोई शुरू में कोई अछो आफिर कोई बात होई होकी ठीक है ये बात तो लगांले न्हुन ने बात की वह है بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے तुम में से कोई शक्स उस वक्त तक मुमिन ही नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसे उसके माबाप, अलाग सब लोगों से बढ़कर अजीज नहोड़ाओं इसी को मैंने ट्रांसलेट किया कि जहां कि अल्ला और उसके रसूल की बात आजाए वहां माबाप ते शाय कोई नहीं आप मुने बताएं, ये तो हदीस है बुगारी मुस्लिम की उसको जाहरा है, मैंने अपने अन्दाज में बियान किया है जो मुफकिरीन होते है या जो शौरा होते है वो उन्ही बातों को एक डिफरेंट फॉर्म में प्रिजेंट करते है मतलब वो ही होता है सही मुस्लिम में अदीस है कि बेशक अल्ला तला इस किताब की वज़ा से बाज लोगों को औरूज देता है और बाज को पस्ती का शिकार करता है और ये चुके मुझारे का सीख़ा है मुस्तक्बिल को भी कफायत करता है कि अल्ला खुरान की वज़ा से कुछ लोगों को औरूज देगा कुछ को जवाल देगा लेकिन डॉक्टर इक्बाल ने इसी एदीस को ट्रांसलेट किया है माजी के सीख़े में वो जमाने में मौजस थे मुस्लमा होकर और तुम खार हुए तारीक कुराँ होकर ये जवाब शिक्वा का शेर हदीस में तो ये नहीं था हदीस में ये था कि इस किताब की वज़ा से कौमों को औरूज मिलेगा और बास को जवाल मिलेगा मुस्तग्बिल की खबर थी डॉक्टर इकबाल ने उसे माजी की खबर बनाया क्योंकि आज हम मुस्तग्बिल में वैटे हैं हमारे लिए तो माजी हो चुका है हमारे साथ जो कुछ हुआ चाहे वो हमारे साथ तातारियों ने किया या पिलोलियन पावर्स ने किया हमने खौरी तो काट लिये तो उसी बात को एक डिफरेंट अंदाज में उन्होंने पहुचा दिया की मुहम्मद से वफातूने तो हम तेरे हैं यह जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं इस पे जवाब शिक्वा किनकुरूड हुए है न देखें मौल्वियों की कोई तक्रीर डॉक्टर अकबाल के शेरों के बगर मुकमल नहीं होती और कहते हैं अलामा अकबाल ने फरमाया अलामा अकबाल गोलकर डिगडी सी दसो हाँ तुमारे बड़े-बड़े मुफ्ती अलामा अकबाल को कोट करते हैं और अलामा कहते हैं अलामा तो नहीं थे वो तो डॉक्टर थे फिलासोफी में उन्होंने पिएजडी की भी थी दीन उन्होंने उसी तरह हासिल किया जिस तरह मैंने बारल मैंने तो जिस लेवल के उपर आपके सामने बियान किया ये तो डॉक्टर अकबाल ने भी वैसे बियान नी किया कि आपको आयाद या अधिश के कोई वाले बताए हो लेकि उन्हों आले तक लामा अकबाल करने ने उन्हों तक करना छोड़ दे कि महम्मद से वफाँ उने तो हम तेरे हैं ये जहां चीज़ है क्या वकलंट तेरे ये ल्ला की तरा से उन्होंने जवाब दिया अगर तुने ने नभी के साथ अब ये कुरान औ आजिस में इन अन्फाज के साथ तो कहीं बात मुझूद नहीं लेकिन पूरे कुरान dan सुनत की तीम यही है कि मुहमच से वफात हूने तो हम तेह रहे हैं यह जहां चीज है क्या लोहो गल्म तेह रहे है लोहादा वो हदीश के तुम मौमिन ही नहीं हो सकते और जबरदस्ती वो बच्चों की दाड़ियां मुडवा के अपने लिए भी जहन्म का सबब करती है और अपनी उलाद को भी जहन्म में देकेलती है और अपनी बच्चियों का हिजाब उतरवा देती है कि अच्छे रिष्टे नहीं मिलेंगे और बाद में भी जो मिलते हैं रिष्टे वो भी जो गंद खाते हैं बाद में वो भी पता चल जाता है तो ऐसे माँबाब को फिर हम ना सुनाए कि हमने अल्ला और उसके रिसूल की बात माननी है तुसी ते शाही कोई नहीं माबाब के साथ उसने सुलूक का हुकम अल्ला ने दिया है अगर माबाब अल्ला और उसके रिसूल के बागी है फिर इन मामलाद में उनकी बात नहीं मानी जाएगी हाँ दुनिया में मारूफ तरीके से आपने चलना है human dignity violate नहीं होगी वो तो सुरह लुकमान में आया है कि अगर वो शिर्क का कहें तो तुमने नहीं बात माननी लेकि दुनिया में मारूफ तरीके से चलना है और सही बुहारी में अदीस है हजरत अबुबकर की एक बीवी काफिरा थी अस्मा बिनत अबीबकर की वालिदा हजरत अईशा की जो बड़ी बेहन थी उन्होंने का कि मेरी माँ मेरे पास आती है और वो मुश्रिका है तो क्या मैं उसके साथ उसने सुरूख करूँ तो अल्हा के नबी ने फरमाया कि हाँ तुम उसके साथ उसने सुरूख करो यहीं दुनिया में आपने मारूफ तरीके से मामलात को लेके चलना है सीधी सी बात है इस तरह आउट अफ कॉंटेक्स तो आप जिसकी भी चीज़ काटते रहे इसका तो कोई एंड ही नहीं होना आप जो मर्जी करते जाएं लेकिन आपने फरक देखा हमारे स्टूडन्ट्स यह हरकत किसी के साथ नहीं करते है और हमारे मुखालफीं करते ही है और अपना लुकमा उसके मुँँ में दाखिल करते है और फिर कहते हैं जी जुडिश्री से केसिस क्यों फारे हो जाते है यार जुडिशनी में जो लोग बैठें वे हैं उमलवटे तो नहीं है तुम्हारे बुज़रुगों के अबादत गुजार तो नहीं है जुडिशनी ने तो अपने मामलाद को लेके चलना है उन्हों तो आइन और कानून के मताबिक मामले को देखना ये बात इस तरह है या नहीं है उसके बाद उन्होंने फैसला सुना देना उनको तो इसे घर्ज ही कोई नहीं है ये इसलिए इस तरह की आउट अफ कॉंटेक्स चीज़ें फारे होती है कि वो बाते वैसे होती नहीं है और दूसरा इन चीज़ों से आपको ये पता चल गया कि हमारे मुखावीन के पास ना अब कुरान बचा है ना सुन्त बची है कि वो पेश कर सके हमारी मुखालफत में पहले भी हैर कोई नहीं देपेश करते रेफरेंसिस दें ना दें उनकी अपनी मर्जी थोड़ा बहुत कोई अभी इल्मी शगफ भी आया तो अभी आना शुरूआ है अची बात है हम इसे अप्रिशेट करते हैं ऐसे ही होना चाहिए तो इसलिए मैं जब किसी टॉपिक के उपर बात करूं और वहाँ पर तफसीली जवाब रिक्वाइड हो तो मैं बता दूँगा आपको कि भी फुलाँ वीडियो देख लें हर दफ़ा तो मैं हर जवाब को रिपीट नहीं कर सकता है हम तो यहां के के दिन बैठे रहेंगे स्वालात के जवाबात के लिए पिसे करो कैमरा दखाया करो ना तो उसी शाटा मुना आने दे लगे हुए हो तो मैं इनकी बात नहीं औरिजिनल वाले डॉर्टर स्टार साब की बात करूँ यह हमने उनकी याद में रखा वाए ने तो डॉर्टर स्टार साब रहिमा अल्ला की काफी सरी बाते मुझे बाद में रह रह के याद आती है वो एक बात ये भी कहा करते थे जो भी नबी लिस्लाम के पैटरन पे दावत का काम करेगा तो उसे उन तमाम तकलीफ से गुजरना पड़ेगा जिन तकलीफ से अल्ला के नबी लिस्लाम उनके सहाबा और अले बैत गुजरे है अलिहमुस्सलाम अजमाइन और रदियल्लाह अजमाइन तो किसी ने किसी दरजे में और दूसरा वो ये बात क्या करते थे वो कहते थे मुझसे बड़े कुरान के उल्मा मुझूद है लेकिन लोग उनकी तकरीर में भी अर्बी खुत्मे में ही जाते है और मैं कोई आलिम भी नहीं हूँ लेकिन लोग मेरी बात सुनते है वो कहते थे इसलिए कि मैं MBBS डॉक्टर हूँ जिसकी वरे से मेरे पास दुनियावी तालीम है और मैं आज के दोर का इंसान हो जब मैं बात करता हूँ तो मेरी आडियोस को पता चल जाता है कि ये कोई साथ आठ सो साल पहले कोई अबने तैमिया का शगिर्द कहीं से कोई लम्बी हुबर पाक है तो बात नहीं कर रहा या कोई धेड सो साल पहले को अश्री थानवी साथ के पास को बैठने वाला को बाबा नहीं था कि वो पुरानी उर्दू में और पुरानी मिसालों में इबातें कर रहा है बलकर वो फील कर था कि आज के दोर का इनसान है तो इसमें मैंने एक और चीज़ अड़ कर दिये चुके मीरी तबीयत के ल котором मिजा है तो मैं कोशिश करत αυτό हूं कि इस अंदाज मैं भी मिज़ा के अंदाज मैं भी को बात कन्वे हो जाया किसी स्लोगन के जरीये